Hi everyone, welcome to study spring. और आज हम लोग क्लास इलेवेंथ के geography का चैप्टर नंबर वन डिस्कस करने वाले हैं और ये केवल हम उस बेसिस पर डिस्कस करेंगे जो हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन बेस्ड होगा। तो इस चैप्टर का जो आज का टाइटल है वो है भूगोल एक विषय के रूप में, और यहाँ से जो क्वेश्चंस आने वाले होते हैं वो बेसिक क्वेश्चन आएंगे आपके फिजिकल geography से जो क्वेश्चन आते हैं वही आएंगे इस चैप्टर से, उसी को आज डिस्कस करेंगे। बट बिफोर टू बिगिन, अगर आपको ऐसा लगता है कि चैनल आपके लिए डेडिकेटली वर्क करती है तो चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए, क्योंकि आज इस चैनल को आपके सपोर्ट की जरूरत है। आते हैं अपने अगर टॉपिक की तरफ, तो पृथ्वी के भीतर की अगर बात कीजिएगा आप या फिर भूगोल की अगर बात कीजिएगा तो आप एक स्पेसिफिक चीज नहीं, उसके लिए जो है ऑथेंटिकेट चीज नहीं बता सकते हैं कि पृथ्वी के भीतर क्या है। बाहरी चीजों के बारे में आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि पृथ्वी के बाहर क्या है और हमें उस पे कैसे इंटरेक्ट करना है या वो हमारे साथ किस तरीके से कॉम्बिनेशन या कॉरिलेशन बना करके रखा है। लेकिन पृथ्वी के भीतर की चीजों को आप बहुत सटीक नहीं बता सकते हैं। जैसे कि अगर आप भूकंप की बात कीजिएगा तो आप कंफर्म ये नहीं बता सकते हैं कि भूकंप कितने बजे आएगा। आने के बाद की प्रक्रिया घटना के बारे में आप बता सकते हैं, लेकिन उससे पहले नहीं बता सकते। तो वही चीज यहाँ पे डिस्कस किया गया और वही चीज बताने की कोशिश की गई है आपको कि आप भूगोल जो है, आप भूगोल का अध्ययन जो करते हैं एक स्वतंत्र विषय के रूप में करते हैं और पृथ्वी के भौतिक वातावरण, मानवीय क्रियाओं एवं उनके अंतर प्रक्रियात्मक संबंध के विषय में जानकारी अगर आपको प्राप्त करना हो तब आप भूगोल विषय को पढ़ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको चैप्टर का नाम ही दिया गया हुआ है भूगोल एक विषय के रूप में। आखिर भूगोल को आप कैसे पढ़ते हैं, भूगोल को कैसे पढ़ते हैं आप और इसके कितने प्रकार होते हैं, ये सारे चीजों को इसमें डिस्कस किया गया हुआ है। बाकी जो इम्पोर्टेंट आपके लिए वी वी आई और प्रीलिम्स फैक्टर होंगे वो मैं आपके लिए प्रीलिम्स जो फैक्टर होते हैं, मेंस फैक्टर जो होते हैं, वो सारे मैं इंडिकेट करते हुए चलता हूँ। आप नोटबुक जैसे बनाते हैं पहले की तरह वैसे ही बनाते चलिए, और साथ में आप सिक्स, सेवेंथ, एट्थ, नाइन्थ और टेंथ के भी पूरे वीडियोस रेगुलर वे में देखिए, तभी ये वीडियोस आपको बहुत ज्यादा क्लियर कर पाएगा आपकी बेसिक समझ को। आ, अगर हम बताएं तो सबसे पहले आपके मन में एक क्वेश्चन जरूर आता होगा कि हम भूगोल को क्यों पढ़े, क्या जरूरत है हमको भूगोल पढ़ने का, इसके बदले में मैथ पढ़ेंगे, हमें बहुत मजा आता है मैथ पढ़ने में, हम इसके बदले में साइंस पढ़ेंगे, हम इसके बदले में हिस्ट्री पढ़ेंगे, हम भूगोल क्यों पढ़े। तो भूगोल आपको इसलिए पढ़ना है क्योंकि भूगोल आपको जो भारत की विविधताएं हैं, जैसे मान लिया कि भारत के उत्तर में हिमालय है, ठीक है, भारत के उत्तर में हिमालय है, इस हिमालय का भारत के लिए सामरिक दृष्टि से क्या इंपॉर्टेंस हो जाएगा, ये अगर मौसम की दृष्टि से क्या, मतलब भौगोलिक दृष्टि से क्या इसका इंपॉर्टेंस है इंडिया के लिए, तो इसके विविधताएं जो है इन सारे चीजों को आप इसमें पढ़ सकते हैं। साथ में ऐसी स्थिति क्यों उत्पन्न होती है, इन चीजों को भी आपको भूगोल पढ़ाता है, तभी भूगोल आपके लिए एक रोचक जो है वो विषय बन करके आता है।
और अगर हम लोग डिस्कस करें तो अब भूगोल क्या है, एक क्वेश्चन ये भी आता होगा आपके मन में कि भूगोल क्या है। तो अगर हम देखें तो हमारे जो पृथ्वी है जिसपे हमारा आवास है, या पृथ्वी पर रहने वाले अन्य छोटे छोटे प्राणियों का भी आवास होता है। ये सारी चीज तो हम जानते ही हैं, क्योंकि यहाँ पे केवल हम ही नहीं रहते हैं। छोटे जीव जो जिसको आप माइक्रोस्कोप से देखते हैं जो बहुत ही सूक्ष्म होते हैं, उससे लेकर के और हाथी तक को भी आप देखते हैं जो विशालकाय होते हैं, उन सारे चीजों को भी। तो भूगोल को अगर आप देखिएगा तो भूगोल जो है, अगर बहुत सरल शब्दों में इसको लिखिएगा तो भूगोल शब्द जो है वो अगर देखें तो ये आपको क्या करेगा, तो बहुत सरल शब्द में ये कहा जा सकता है कि भूगोल पृथ्वी का वर्णन है। इसके सिवा और, और आप इसको कुछ नहीं बोल सकते हैं, क्योंकि इसको बोला जाता है geography. geography तो geography का मतलब ही होता है मतलब पृथ्वी का अध्ययन। इससे पहले अगर हम लोग देखें तो भौतिक पर्यावरण एवं सांस्कृतिक लक्षणों के मध्य संबंधों को समझने का संकेत भी भूगोल निहित करता है, क्योंकि भौतिक पर्यावरण क्या है, भारत के फिजिकल अगर आप कंडीशन को देखिएगा और यहाँ के जो कल्चरल रिलेशन है, इसके मध्य जो रिलेशन है, इन दोनों को समझने में, जैसे एक जो आप अगर आप ए को मान लेते हैं कि यहाँ का भौतिक पर्यावरण है और बी को मान लेते हैं कि सांस्कृतिक लक्षण है, तो इन दोनों के बीच में का जो रिलेशन होगा ये आपको भूगोल बता देगी। क्योंकि आप अगर उत्तर वाले एरिया में जाते हैं यहाँ पे, तो यहाँ के भौगोलिक कंडीशन अलग है, यहाँ पे ठंड बहुत ज्यादा होती है। सीधे आप दक्षिण की तरफ आते हैं, यहाँ पे अगर देखें तो कुछ गर्मी और सूखे वाले इलाके होते हैं, तो यहाँ के सांस्कृतिक डेवलपमेंट जो होगा वो अलग तरीके से होगा और यहाँ का जो सांस्कृतिक डेवलपमेंट होगा ये भी अलग तरीके का होगा। तो इन दोनों को समझने में भूगोल हमारी हेल्प करती है। क्लियर है? अगर प्री फैक्टर के रूप में अगर आएंगे, सबसे पहले इन सारे चीजों को आप मेंस में जोड़ सकते हैं, ये आपके मेंस के फैक्टर है, जब आप मेंस लिखे तो इसमें लिख सकते हैं आप। आ, बाकी अगर आ, आपके जो ऑप्शनल पेपर होंगे उसमें आप लिख सकते हैं इन सारे चीजों को। और अगर हम लोग आएंगे तो भूगोल शब्द की बात अगर हम लोग करेंगे तो सबसे पहले अगर भूगोल शब्द को किसी ने यूज किया था तो उनका नाम इरेस्टास्थनीज था। और एक ग्रीक विद्वान थे जो दो सौ छिहत्तर से एक सौ चौरानवे ईसा पूर्व तक रहे हुए थे, मतलब जन्म उनका दो सौ छिहत्तर और मृत्यु एक सौ चौरानवे में हो गए हुए थे ईसा पूर्व में। और देखिए तो इन्होंने जो ये ग्रीक शब्द जो geography बना हुआ है, ये दो शब्द से मिलकर के बना हुआ है। ये ग्रीक शब्द है geography, जियो का अर्थ होता है पृथ्वी और ग्राफी का अर्थ होता है वर्णन। तो पृथ्वी का अगर आप वर्णन कर रहे हैं मीन्स कि आप geography पढ़ रहे हैं, और दोनों एक साथ रखने पर इसका हो जाता है अर्थ पृथ्वी का वर्णन, मतलब जियो मतलब पृथ्वी और ग्राफी मतलब वर्णन। तो जब पृथ्वी का हम वर्णन करते हैं उसको हम लोग geography बोलते हैं। ये वही चीजें आपको केवल बताई जाएगी जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जो है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जो आपके लिए रेलेवेंट होगा, केवल वही चीज डिस्कस की जाएगी। इसके सिवा फालतू की बातें, ये सारी चीजें आपको पढ़ने की कोई जरूरत नहीं। यहाँ से कभी आपके एग्जाम में कोई क्वेश्चंस नहीं आने वाले हैं, वो चीज पढ़िए जो आपके एग्जाम में आएंगे। अगर देखें हम लोग तो भूगोल वेत्ता मात्र धरातल पर तथ्यों में विभिन्नताओं का अध्ययन नहीं करते हैं। एक भूगोल जो अगर आप देखें तो जो geography जानता है, जो ज्योग्राफ जो भूगोलवेत्ता होता है, उसको अगर आप देखिएगा तो वो मैथ में भी बहुत अच्छा होगा, क्योंकि जो अगर geography जानना चाहता है उसको अगर आप देखिएगा तो एक तरीके से वो साइंटिस्ट का ही वर्क करता है। क्यों करता है? क्योंकि जो geography पढ़ता है वो किसी भी चीज को, जैसे मान लीजिए एक खान है, इस खान को खोजने के लिए उसको मैथ का उतना ही सहारा लेना पड़ता है जितना कि उसको geography का लेना पड़ता है। तो उसको हम ये नहीं बोल सकते हैं कि ये केवल धरातल पर तथ्यों का ही अध्ययन करता है। मान लीजिए कि ये हिमालय है तो बस हिमालय है, मैंने इसका जो है ये अध्ययन कर लिया, इसका केवल यही काम नहीं करता है। ये हिमालय क्यों आया और फिर गोंडवाना लैंड के सरकने से आया तो क्यों आया, और फिर इसके क्या इंपैक्ट है, क्या इसका जो है डेवलपमेंट ऊपर हो रहा है, इन सारे चीजों को जो है वो भूगोलवेत्ता जो है वो इसके ऊपर अध्ययन करता है। अगर और देखें हम लोग तो फल का स्वरूप एक प्रदेश से दूसरे प्रदेश में भिन्न होता है, किंतु यह भिन्न एक तथ्य के रूप में मिट्टी, जलवायु, बाजार की मांग, किसानों के व्यय क्षमता, तकनीकी निवेश, उपलब्धता आदि से आदि में विभिन्नताएं संबंधी जो भी कारण होते हैं उसके कारण एक जगह पे जो है वो फल का स्वरूप दूसरे प्रदेश के फल के स्वरूप से बिल्कुल अलग होता है। तो रीजन इसके पीछे क्या आ जाते हैं? इसके पीछे जो रीजन आते हैं वो मिट्टी आता है, जो आपने पढ़ा था, काली मिट्टी होती है, उसके बाद लाल और पीली मिट्टी होती है, जलोढ़ मिट्टी होती है, उसके बाद <clears throat> जो मिट्टियों के प्रकार होते हैं उसमें जो फसल उगाए जाते हैं उसके अलग तरीके होते हैं। जलवायु आपने पढ़ा है बिल्कुल अच्छे तरीके से, और फिर जो है वो आपने तकनीक मतलब कि आपने उद्योग के बारे में भी अच्छे से पढ़ा है और रिसोर्सेज के बारे में भी अच्छे से पढ़ा है। तो इन सारे चीजों के कारण किसी भी किसी भी जो एक पार्टिकुलर उद्योग होगा या फिर फल की खेती होगी, इन सारे चीजों के रेट और उनके उत्पादन में अंतर आता है। तो इन सारे चीजों के ऊपर भी geography डिस्कस करता है, geography का इनके ऊपर भी ध्यान रहता है। आगे अगर हम लोग आएंगे तो तकनीक के क्रमशः विकास के साथ मानव अपने ऊपर भौतिक पर्यावरण के द्वारा कसे हुए बंधन को ढीला कर लिया है। पहले आपने देखा था कि एक मजदूर जो होता था एक मजदूर जो होता था ये क्या कर सकता था, ये एक दिन में एक सौ जो है वो सरिया अगर मान लिए तो ये एक सौ सरिया को बांध सकता था। आज मशीन आ चुका है और एक एक सौ सरिया को बांध सकता था और ये दस हजार सरिया एक दिन में बांध सकता है ये मशीन। तो जैसे जैसे तकनीक मीन्स आप बोले तो जो हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर्स हैं, जैसे जैसे टेक्नोलॉजी है, जैसे जैसे चेंज होते जा रहे हैं, वैसे वैसे मनुष्य के ऊपर से जो है वो क्या होता है तो जो बंधन है वो बंधन भौतिक जो बंधन है वो खत्म होते जा रहा है, लेकिन ये निम्नीकरण का भी एक कारण बनकर के आ रहा है, चाहे वो मृदा निम्नीकरण की बात हो या फिर और चीजें हो, तो इसको भी जो है वो geography के तरफ से इंडिकेट किया जाता है कि आपने इस तरीके का जो यूज किया। जैसे मान लीजिए कि आज अगर किसान जो है वो फसल को काटने के लिए वो फसल को काटने के लिए मशीन का यूज करता है, तो वो केवल बाल को काटता है, जो बाल लगा हुआ होता है उस फसल में, जैसे गेहूं का हो या धान का हो, और बाकी का जो डंठल छोड़ देता है वो स्टेबल बर्निंग का एक बहुत बड़ा कारण बन करके आता है। ठीक है, तो geography जो होगा वो इस चीज के ऊपर भी ध्यान देगा कि आपने जैसे तकनीक का विकास किया है उसका इम्पैक्ट इन्वायरमेंट के ऊपर किस तरीके से पड़ रहा है, ये भी बताती है हमारी geography. आगे अगर हम लोग आएंगे इंपॉर्टेंट चीजों के ऊपर, तो भूगोल एक समाकल विषय के रूप में होता है, क्योंकि भूगोल को आप जो देखिएगा तो वो एक इंटीग्रेशन के रूप में आपको दिखाई देगा। यहाँ पर भूगोल में संश्लेषणात्मक विषय होता है, ये एक आपको अलग तरीके का आइडियाज देगा। इसमें अगर आप देखिएगा तो इतिहास भी जुड़ा हुआ होता है। आ, उसके बाद अगर आप भूगोल को देखिएगा तो इसमें आपके साइंस भी जुड़े हुए होते हैं। तो इसको आप इस तरीके से बोल सकते हैं कि केवल एक विषय नहीं होता है, ये अगर देखिएगा तो एक समाकल विषय होता है। इसके अंदर बहुत से विषयों का का जो है ना वो समाकलन होता है, ये आप बोल सकते हैं समाकलन जिसको बोला जाता है, इंटीग्रेशन जो होता है, बहुत से विषय का को इसमें जो है वो जोड़ करके इस विषय को बनाया गया है और इससे आप कुछ अलग अलग चीजों को प्राप्त कर सकते हैं। और अगर हम लोग देखेंगे तो भूगोल एक संश्लेषणात्मक विषय के रूप में अनेक प्राकृतिक तथा सामाजिक विज्ञानों से अंतर्विष्ट है, प्राकृतिक अंतरापृष्ठ है, मतलब इंटरफेयर इन इंटरफेस जिसको बोला जाता है, अंतरापृष्ठ। और अगर हम लोग देखेंगे तो प्राकृतिक या सामाजिक सभी विज्ञानों का एक मूल उद्देश्य यथार्थता को ज्ञात करना होता है, क्योंकि जो बेसिक, जैसे मान लिया कि हिमालय है, हिमालय क्यों आया, इसके यथार्थ को अगर आप जानना जानने की कोशिश कर रहे हैं तो ये साइंस के थ्रू भी हो सकता है और ये geography के थ्रू भी हो सकता है। अगर हिमालय में और चेंजेस करने की जरूरत है तो साइंस अपना दिमाग लगाएगा, और अगर हिमालय के डेवलपमेंट के बारे में हमें जानना है तो हम geography के थ्रू अपना दिमाग लगाएंगे। तो ये सारी चीजें होती हैं इसमें जिस जो आपको बताने की कोशिश की गई हुई है यहाँ पर। और अगर हम लोग देखें तो हिमालय भारत के एक महान अवरोध के रूप में काम करता है और भारत और भारत की रक्षा करता है, परंतु इसमें विद्यमान जो दर्रे थे वो एशिया के आक्रमणकर्ताओं और प्रव्रजकों जो कि हमारे देश में आते हैं, जिसको इलीगल इमिग्रेंट बोला जाता है, उसके मार्ग को सुविधा पहुंचाता था। तो अगर आप देखिएगा तो समुद्री किनारे दक्षिण पूर्वी दक्षिण पूर्वी एशिया, यूरोप तथा अफ्रीका के से संपर्क को प्रोत्साहित करते रहे ये जो दर्रे थे वो, और नौका संचालन तकनीकी ने यूरोप देशों के को भारत सहित कई एशियाई एवं अफ्रीकी राष्ट्रों पर उपनिवेशकरण करने में सहायता की, क्योंकि उन्हें समुद्रिक माध्यम से गम्यता मिली हुई थी। तो ज्योग्रा जो अगर आप देखिएगा ये जो geography ने क्या काम किया कि ये जो दर्रे थे उनकी पता लगाई गई यहाँ पे।
तो इससे हुआ क्या कि इलीगल इमिग्रेंट की संख्या तो कमी, क्योंकि पता चला कि इस दर्रे से वो होकर के आते हैं। दूसरी बात, आक्रमणकारी यहाँ से आक्रमण नहीं करेंगे। अब जैसे ही हम लोगों ने अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप किया तो इन सारे चीजों के ऊपर भी geography ने अपना इम्पैक्ट डाला है और इसको कैसे बंद कर सकते थे या फिर ये हमारे जो है वो सामरिक रूप से कैसे इंपॉर्टेंट है, ये इन सारे चीजों को geography ने बताया। अब अगर भौतिक भूगोल एवं प्राकृतिक विज्ञान की आप बात कीजिएगा तो भौतिक भूगोल की सभी शाखाएं जैसा कि रेखा चित्र में दर्शाया गया है प्राकृतिक विज्ञान के अंतरापृष्ठ पे ही रखा गया हुआ है। इन सारे चीजों को आप कोरिलेट कर सकते हो, जैसे कि भू आकृति, जलवायु विज्ञान, विज्ञान, समुद्रिक विज्ञान, मृदा भूगोल प्राकृतिक विज्ञान से निकट संबंध रखता है, क्योंकि ये अपनी सूचनाएं इन्हीं से प्राप्त करते हैं। अगर मान लीजिए कि आपको जलवायु के बारे में जानना है, समुद्रिक विज्ञान के बारे में जानना है, मृदा भूगोल के बारे में जानना है, तो इसके लिए आपको प्राकृतिक विज्ञान के निकट रहना पड़ेगा और इससे ही डेटा कलेक्ट करने पड़ेंगे, तभी जाकर के आप उसके ऊपर सही से रिसर्च कर पाएंगे। तो ये सारी चीजें हैं। तो geography कहीं ना कहीं से एक दूसरे विषय से जो है वो जुड़ा हुआ है, ये चीजें बताने की कोशिश की गई है यहाँ पे। और अगर हम लोग देखें तो जो इम्पोर्टेंट चीज यहाँ पे आता है वो आपको इस तरीके का है। इसको आप जो है वो आसानी से पहले तो स्क्रॉल करके लिखते चले जाइएगा जैसे मैंने आपको दिया है। अदरवाइज अगर आपको प्रॉब्लम होगा तो study spring Telegram चैनल पे आप study spring Telegram जो चैनल है उसमें डिस्कशन जोड़ करके आप एक अलग से चैनल मैंने ऐड किया है, वहां पे आप मैसेज कीजिएगा, हम आपको सारे जो भी क्लासेस चलते हैं उसके पी डी एफ प्रोवाइड करवाते चलेंगे। अगर और हम यहाँ पे जरा सा डिस्कस करेंगे जो इम्पोर्टेंट फैक्टर्स है उसको, तो राजनीतिक भूगोल जो है वो एक क्षेत्रीय इकाई के रूप में राज्य तथा उसकी जनसंख्या के राजनीतिक व्यवहार का अध्ययन करवाता है। और अर्थशास्त्र में आप क्या देखते हो? अर्थशास्त्र में आप ये देखते हैं कि उत्पादन कैसे होता है, उसका वितरण कैसे होता है, विनिमय कैसे होता है, इन सारे चीजों को। लेकिन अगर आप जो है वो आर्थिक भूगोल की बात कीजिएगा तो आर्थिक भूगोल में आप जो है वो उत्पादन, विनिमय, वितरण तथा उपभोग के स्थानिक पक्ष का अध्ययन करेंगे कि किस जगह पे उत्पादन हो सकता है, कहाँ से विनिमय करेंगे जो हमारे लिए लाभदायक होगा, कम पैसे का होगा, इसका वितरण कहाँ कहाँ किया जाना चाहिए और उपभोग किस जगह पे होगा, क्योंकि यहाँ से हमें आदमी से लेकर के और टोपोग्राफी के बारे में भी जानकारी मिलती है। इसलिए आर्थिक भूगोल भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और ये सारे भूगोल की शाखाएं हैं। इन चीजों को बताया गया आपके लिए। और अगर हम लोग देखें भूगोल के शाखाओं के बारे में अगर आप जानिएगा तो भूगोल अध्ययन का एक अंतरशीर्षण जिसको बोला जाता है अंतरशीर्षण है, और प्रत्येक विषय का अध्ययन कुछ उपागमों के अनुसार लिखा जाता है। जैसे कि मान लीजिए कि अगर आप किसी भूगोल के किसी पार्टिकुलर सब्जेक्ट को पढ़ रहे हैं, जैसे मान लीजिए आपने जलवायु को पढ़ा, ये जलवायु जो होगा ये आपका भौतिक भूगोल के रूप में आ जाएगा। वहीं अगर आप जनसंख्या को पढ़ रहे हैं तो ये आपके अलग भूगोल के अलग पार्ट में चला जाएगा। तो इस तरीके से जो है वो इसको अलग अलग पार्ट में जो है वो छिटका करके आपने पढ़ना स्टार्ट करना है। तो <clears throat> इस दृष्टि में भूगोल के अध्ययन को दो प्रमुख उपागमों में बांटा गया है, विषय वस्तु और प्रादेशिका के आधार पर। तो विषय वस्तु भूगोल का उपा उपागम वही है जो सामान्य भूगोल का होता है, और उपागम एक जर्मन भूगोलवेत्ता अलेक्जेंडर वान हम्बोल्ट द्वारा प्रतिपादित किया गया हुआ था या फिर प्रवर्तित किया गया हुआ था, जबकि प्रादेशिक भूगोल का विकास हैम्बोल्ट के समकालीन एक दूसरे जर्मन भूगोलवेत्ता कार्ल रीटर मतलब सत्रह सौ उन्यासी से अठारह सौ उनसठ के द्वारा में किया गया हुआ था। तो इसको दो प्रमुख दो उपागम में बांटा गया हुआ है, विषय वस्तु और प्रादेशिका में। तो प्रादेशिक में प्रादेशिक में अगर बांटेगा तो अगर विषय वस्तु में आइएगा तो इसका जो है वो इसको जो है अलेक्जेंडर वान हैम्बोल्टन ने किया था इसका प्रतिपादन, और प्रादेशिक में अगर आइएगा तो कार्ल रिटर ने किया था। ये आपके प्री के फैक्टर है। इसके बाद यहाँ से एक भी क्वेश्चन नहीं आने वाले हैं, न पढ़ना है हमें। तो जो चीजें हैं जहाँ से क्वेश्चन आती है केवल हम उसी को डिस्कस करवा रहे हैं, इसीलिए कि आपके चैप्टर्स बहुत लंबे नहीं खींचे। और अगर हम लोग आएंगे यहाँ पर तो भूगोल की शाखाएं अगर विषय वस्तु या क्रमबद्ध उपागम के आधार पर देखिएगा तो सबसे पहले आता है भौतिक भूगोल। भौतिक भूगोल में <clears throat> भू आकृति विज्ञान आता है। इसमें हम लोग सबसे पहले क्या करते हैं तो इसमें हम लोग भू आकृति एवं उनके क्रम विकास तथा संबंधित प्रक्रियाओं का अध्ययन करते हैं। जलवायु विज्ञान में हम लोग वायुमंडल की संरचना, मौसम, जलवायु तत्व, इन सारे चीजों के बारे में पढ़ते हैं। जल विज्ञान में हम लोग जल के बारे में पढ़ेंगे, नदी, झील, समुद्र के बारे में पढ़ेंगे। इससे ज्यादा तो पढ़ने की जरूरत होगी नहीं। सेम चीज आपको यहाँ पे जो है वो इंडिकेट किया गया हुआ है, इसको आप पी डी एफ से जो है वो लिखते चलिएगा। हालांकि यहाँ से कभी कोई क्वेश्चंस आने वाले नहीं है, इसके लिए आप कंफर्म रहिएगा, कभी कोई क्वेश्चंस नहीं आएंगे, इसलिए मैं यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं करूंगा आपका। और मृदा भूगोल के बारे में हम लोग मिट्टी के बारे में पढ़ेंगे, जैसा कि हम लोगों ने काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, बलुआ मिट्टी, दोमट मिट्टी, इन सारे चीजों के बारे में पढ़ा है, वही पढ़ेंगे। सेम चीज आपका आता है मानव भूगोल के बारे में, तो जो जनसंख्या वगैरह की बात आती है वो सामाजिक संस्कृति की, इन सारे चीजों को हम लोग मानव भूगोल के रूप में पढ़ेंगे। और जनसंख्या तथा अधिवास भूगोल जो होता है इसमें हम लोग जाति, लिंग, अनुपात, प्रवास, जनसंख्या घनत्व, इन सारे चीजों के बारे में हम लोग जानकारी लेते हैं। आर्थिक भूगोल में वही बात आ जाती है कि हम कैसे किसी चीज, मतलब कि यहाँ पे कृषि, उद्योग, पर्यटन, व्यापार, इन सारे चीजों के बारे में पढ़ते हैं, क्योंकि आर्थिक भूगोल मतलब ये जहां से पैसे कलेक्ट करने की बात आएगी उस जगह की बात हम लोग करेंगे आर्थिक भूगोल में। ऐतिहासिक भूगोल में आपने देखा होगा कि इतिहास के चीज इसमें जुड़े हुए होंगे, उसको हम लोग ऐतिहासिक भूगोल में देखेंगे। राजनीतिक भूगोल जो होता है इसमें हम लोग जो है वो जो हमारे सामरिक दृष्टि से इंपॉर्टेंट चीज होते हैं उन सारे चीजों के ऊपर हम लोग यहाँ पे ध्यान देंगे। तो यह क्षेत्र को राजनीतिक परिघटना के दृश्य के रूप में देखा जाता है और इसके अंदर हम लोग सीमाओं के बारे में जानते हैं, निर्वाचन क्षेत्र के बारे में जानते हैं, परिसीमन के बारे में जानते हैं, चुनाव परिदृश्य विश्लेषण के बारे में जानते हैं कि कैसे कैसे चुनाव होते हैं और कहाँ के विधानसभा में कितनी सीटें हैं, कहाँ के लोकसभा में कितनी सीटें हैं, कहाँ से राज्यसभा में लोग सीटें लेकर के जाते हैं। इन सारे चीजों को हम लोग पॉलिटी के साथ साथ geography में भी देखते हैं। ये चीजें क्लियर है।
अगर जीव भूगोल की बात करें तो यहाँ पे जो है भौतिक भूगोल एवं मानव भूगोल के अंतर पृष्ठ के फलस्वरूप जीव भूगोल को जो है वो का उद्भव हुआ है। इसमें हम लोग दोनों चीजों को जानते हैं। ये जो है वो आपका सबसे पहले तो भौतिक भूगोल के बारे में भी बताता है कि भौतिक कंडीशन किस तरीके के होंगे वहाँ, और वहाँ पे जो है वो जीव किस तरीके का होगा। तो इन दोनों के कोरिलेशन से जो बना है वो अपना जीव भूगोल आ जाता है। यहाँ पे हम लोग पशुओं के निवास वगैरह के बारे में जानेंगे। वनस्पति भूगोल में हम लोग वनस्पति के बारे में जानेंगे, पेड़ पौधे, जड़ी बूटियों के बारे में। उसके बाद पारिस्थितिक विज्ञान के बारे में हम लोग जानेंगे, निवास की स्थिति किस जगह पर और वैज्ञानिक जो है वो अध्ययन जो इसका किया जाता है उसके बारे में। यहाँ से एग्जाम में कभी क्वेश्चंस आते नहीं है, बट देख लेना जरूरी है क्योंकि कुछ चीजें ऐसे होती हैं जो जो देखने से याद होती है। पर्यावरण भूगोल में हम लोग जो है वो देखें तो मिट्टियों का मतलब ह्रास किस तरीके से हो रहा है, मिट्टी का, वायु का, इस तरीके के। फिर प्रदूषण के बारे में जानेंगे, चाहे वो प्राकृतिक प्रदूषण हो, चाहे वो आपका वायु प्रदूषण हो, जल प्रदूषण हो, इन सारे चीजों को इसमें देखते हैं हम लोग। अगर प्रादेशिक उपागम के आधार पर भूगोल की शाखाओं के बारे में बात कीजिएगा तो ये कुछ इस तरीके के हैं जिसको आप स्लाइड से लिख लीजिएगा। यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस आने वाले हैं नहीं कभी। वैसे अगर वैश्विक स्थिति तंत्र जो होता है, जी पी एस जिसको बोला जाता है, बिल्कुल सही स्थिति ज्ञात करने के लिए आधुनिक जन उपकरण होता है वैश्विक स्थिति तंत्र, इसको बोला जाता है जी पी एस को। ठीक है, ये आपके प्री के फैक्टर है और इसका फुल फॉर्म आपको हिंदी में जब कभी पूछा जाएगा तो आप इस तरीके से उसका दे सकते हैं। इसके बाद अगर हम लोग देखेंगे तो <clears throat> भौतिक भूगोल एवं इसका महत्व अगर आप देखिएगा तो भौतिक भूगोल का एक अपना अलग महत्व होता है, क्योंकि भौतिक भूगोल से हम जो है वो जलवायु भूमंडल के बारे में जानते हैं। इसमें जो भू आकृति होती है, इनमें जो प्रवाह होती है, उच्चावच जो होती है, इन सारे चीजों के बारे में जानते हैं। वायुमंडल में हम लोग इसकी बनावट, संरचना, तत्व, मौसम विज्ञान, इन सारे चीजों के बारे में जानते हैं। तो अगर आप देखें तो पूरे पृथ्वी पर जितनी परिघटनाएं हो रही हैं आपकी, वो आपके भौतिक भूगोल से ही रिलेटेड होती है। तो इसलिए भौतिक भूगोल बहुत इंपॉर्टेंट होता है और हम इसके इसको कवर करते हैं। मानव के लिए जो जितने भी तत्व महत्वपूर्ण होते हैं वो आपको पृथ्वी पे ही मिलते हैं और इन सारे का डिवाइडेशन जो होता है इसमें भी हम भौतिक भूगोल के माध्यम से इन सारे चीजों को जानने की कोशिश करेंगे। और इसके बाद के जो इम्पोर्टेंट फैक्टर्स है वो <clears throat> देखिएगा यहाँ पे, तो आपको इस तरीके से कुछ मिलता है कि जलवायु हमारे घरों के जो जलवायु होते हैं हमारे घरों के प्रकार, वस्त्र, भोजन को प्रभावित करते हैं, क्योंकि जिस जगह की जलवायु जिस तरीके की होगी वहाँ के लोग उसी तरीके के कपड़े पहनेंगे, उसी तरीके खान के खाने खाएंगे। जैसे कि जिस जगह पे केवल नदी होगी वहाँ के लोग मछली खाने में बहुत अच्छे होंगे, वहाँ के लोग मछली खाएंगे, उनका जीवन जो होगा मुख्य आहार मछली के रूप में होगा। लेकिन <clears throat> अगर हम उत्तरी मैदान की बात करें तो उत्तरी मैदान में लोग फसल पे ज्यादा डिपेंडेंट रहेंगे, इसका इसका एक्सपोर्टिंग करेंगे और यही खाएंगे। तो चीजें जो है जलवायु के हिसाब से बदलती रहती है और आपके पशुपालन से लेकर के वनस्पति से लेकर के सारे चीज या इवन उद्योग तक सारे जलवायु पर डिपेंडेंट होते हैं। तो इसलिए हमें भौतिक भूगोल पढ़ने की बहुत ज्यादा आवश्यकता है। इसके बाद अगर हम देखेंगे तो भारत ने समुद्री तल से मैग्नीज पिंड जिसको जिसको नाड्यूल्स कहा जाता है एकत्रित करने की तकनीक विकसित की है और मृदा एक नवीकरणीय पुनः पुनः स्थापनीय संसाधन है जो अनेक आर्थिक क्रियाओं जैसे कि कृषि को प्रभावित करती है। तो अगर भौतिक भूगोल को हम जानेंगे तो मृदा के बारे में जानेंगे और वही मृदा जो है वो सारे चीजों को इम्पोर्टेंस देती है, तो इसलिए हमें ये चीज जानने की जरूरत है। यही यहाँ पे आपको बताने की कोशिश की गई है इस चैप्टर के रूप में कि हम भूगोल को कैसे कैसे डिवाइड करके और कितने तरीकों में पढ़ेंगे। तो ये था आज के चैप्टर के लिए जो इलेवेंथ के geography का चैप्टर नंबर वन था भूगोल एक विषय के रूप में। नेक्स्ट क्लास में हम लोग चैप्टर नंबर टू देखेंगे जो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके लिए, क्योंकि जो क्लासेस आ रही है वो रेगुलर वे में आ रही है। Six seven eight ninth tenth तक के क्लासेस कंप्लीट हो चुकी है। अब इलेवेंथ के geography का क्लास चलने वाला है, तो इसको पूरे तरीके से देखिए और इसका बेनिफिट उठाइए, क्योंकि इसके बाद जो क्लासेस आपके चलेंगे वो बहुत मॉडरेट लेवल के चलेंगे और वहां से आप क्वेश्चन इसके करने के बाद ही आसानी से सॉल्व कर पाइएगा। तो मिलते हैं फिर से हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you and good bye.